हेलो दोस्तों नमस्कार यह उनिकल साउंड का और एक नियो वीडियो में आप सभी के स्वागत हैं जैसे कि आपको थंबलीन देखके पाता चली गया होगा आज किस्टोपिक को लेके बात करने वाले हैं तो चलिए फिर भी मैं बाता दे रहा हूं कि जैसे आप्लिफायर को चूज करना पड़े तो टोप के लिए कुन सा बेस के लिए तो आज हम दो ब्रांड का आप्लिफायर लेने वाले हैं जिसका थोड़ा थोड़ा रिवियो करेंगे उनके बारे में समझेंगे तो बहु होगा एक एनेक्स ओडियो एम्टी चुरह 2009 का जो और उसका λέब ऊठिएंग Nord ऑ legislature सब्सक्तिए और एक व्रॉन वाले हैं जो USB-SXL bénkyatEub 6 per 5 यह वाला आम्प्लिफायर जो कादल यह वाला आप्लिपायर के तरफ से आता यह कितने ओम पर कितने लूट देता है यह सारे कुछ चीज के बारे हम अग जानने वाले हैं तो चले वीडियो के साथ बने रहिएगा चले दोस्तों वीडियो के ऊपर चलते हैं पहले जो हम बात करेंगे जिस अंपलिफायर के बारे में वह होगा है NX-sodio MT1201 जो कि आपका 5000 बन vad का रहे बेसे दूसरा और भी वही 5000 होने वाला है यह रहा ॉद्सक्राइव को लोकrov कि बात करें वह है पहले दोस्तों का पावा ह्युआ रेंट्ण देख लेते हैं पावा रेटिंग इसका जो है कितना वोंस पे कितना ऑट तो डिस्प्ले में जैसे सो हो रहा होगा आप देखी सकते हैं यह जो आप्लिफायर है यह एट ओम पे आपका धेर सबोचास वाड़ दे देता है पर चैनल और इसका जो फॉर ओम पे देता है वह है 1850 वाड़ और इसमें जो टूम्स पे देता है दोस्तों बहुत तो दो चैनल को मिला के हो जाता है आपका 5000 5000 वाड का अपली भार है आप इसमें मैं तो बोलूँगा क्या आपको किस टैप का स्पीकर चलाना चाहिए बेस चलाना चाहिए या चलाना चाहिए बहुत बाद में देखेंगे लेकिन इसका और भी आउट पूड रहते हैं जैसे ब ब्रेज मोड में आपको एटम पे 700 वाड दे देता है और ब्रेज मोड में फोरम पे जो देता है वह फोटी एट वाड फोटी एट दे देता है तो इसका जो डॉंपिंग फेक्टर है वह है 800 बहुत ज्यादा तो मैं नहीं बोलूंगा लेकिन बेस चलाने के लिए काफी है और यह जो अम्प्लिफायर है वह उसका जो टाइप है वह क्लास एच है इसमें और खासी होते दोस्तों इसमें क्रोसबर का सेटिंग दिया हुआ रहता है और इसमें बैलेंस इंपूट रहते हैं तो यह सबसे बहतर रहता है बेस चलाने के लिए तो इसमें आप कितने को फोरूम या एन पर तो एट ओम पर अगर आप दे रहे हैं तो 800 वार्ट से लिए था ज़र वाट तो पोर चैनल दो बैस आप चला सकते हैं इसमें जो 808 ओम पर है वो गापका 300 वाट तो कब बैस चला सकते हैं और चैनल पूर एक बैस हो आपका तो इस टाइप के करके कर हो गया आप समझ गया होंगे टू ओम्स पे आपको जो अगर बेस तो चला नहीं पाएंगे तो टौफ ही चलाना होगा आपको तो टू ओम्स पे आपको देना पड़ेगा आपको YouTube Yeah U уч नोच सब्सक्राइब में उस्वाइब अच्छी तरह से देखिए पील करका वजाएएगा तो बात बाकी इसके बारे में तो इतना ही बाकी दूसरा अप्लिफायर के उपर चलते हैं जो हमारा होगा SPV 5K इसमें क्या है इसका थोड़ा स्पेसिफिक संदेख लेते हैं मैं दोस्तों पहले बाता दे रहा हूं इसमें कोई-कोई ऐसे होते हैं टॉप चलाने के लिए ले आते हैं स्ट्रेंजर का यह फाइब के अप्लिफायर लेकिन इसमें आप बैस ना चला है तो बहतरे में पहले ही माना करते रहा हूं तो इसका थोड़ा स्पेसिफिकेशन भी देख लाते हैं चलिए इसमें क्या है कि हम दूसरा कोई चीज बात नहीं करेंगे जैसे नेट वैट हो गया पावारर तो यह इन्की यह सारे चीज मुझे नहीं कोई और आता भी होगा तो कोई कोई भरक नहीं पड़ता यह सारे कुछ चीज आप सभी पता ही तो यह सारा कुछ चीज मैंने बोलने वाला हम सिर्फ आउटपूट के बारे में जखेंगे और यह जो दोस्तों में बताया कि यह दो आपलीपायर दो आपलीपायर का जो आउटपूट है वह आरेमेस पावर के उंदर है तो इसका जो पहला जो एट ओम पॉर जो आउटपूट आएगा वह जर वाड़ से जोने पारे के बाद तो गाएगा वह भी परचेनल और इसमें जो है एट ओमस पर होगा इसमें 1700-100 और तो और इसमें जो टूओं पे होगा आपका आउटपुट जो होने वाला दोस्तों वो आपका 25-25 वाड का आज जाएगा पर चैनल पर तो इसमें हम किस टाइब का स्पीक और या फेर किस टाइब का सोफर यूज़ कर सकते हैं सोफर तो मैं पहले ही माना कर चुका हूं तो टॉप देख लेते हैं कैसा चला सकते हैं अगर देखिए ओम्स के वरे में आपको पता ही होगा अगर ओम्स को लेकर आपको कोई भी डाउट होगा तो हमारा डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा आप वहां जाके चेक आउट कर सकते हैं इसमें जो पहले टूओम्स पर कितना स्पीकर के सबसाम लोड देंगे बहुत सारे कुछ चीज देखने वाले हैं इसमें पहले टूओम और फोरोम ही देखेंगे एटों को छोड़ देंगे जो टूओम पर होगा आपका वह हो जाता है आपका जैसे कि 25 वार्ड है तो च हो जाता है तो बारा-बारा 2400 वार्ड हो जाता है तो आपको कि वाराइस ओर्टका एक टॉप लगाना पड़ेगा मतलब दो टोप एक चैनल में और दूसरा चैनल में दो और टौप तो इसका फोरोम पे देखेंगे इसमें 800 वार्टका जो है टौप तुछरी 800 वार्टका जो होए एक स्पीकर होगा तो आपको टॉप भी बहुत ज्यादा मोजबूती होना चाहिए तो इस तरह करके आप टॉप चला सकते हैं तो मैं हमें से कौंगा टॉप चलाते हो तो आप टूओं पर चलाओ फोरों पर चलाओ तो भी बहुत अच्छा है अगर आपके पास अंप होगा तो आप फोरों पर चला सकते हैं इसका जो दोस्तो बैसिंड परेंट होगा अभी पता दे रहे हुं इसका जो दोस्तों डिपरेंट्स होग को क्विप्लीफार के उतर यह धंज़र और नमर सकते दो डिपरेंट्स वह क्वालेटी को लेकि उस अम्फिपार मैं और इस na मैं और पो स्थी जया पश्था क्वालिटी अरह उसे भी अछ जो है वह सक पथिए पर पर इन पूड दिया हुआ है लेकिन यह वाला एंप्रिफायर अपको टॉप के लिए बहत्त वह दो रहेगा लेकिन बॉब आप पर आप टॉप भी चला सकते हैं और बेस्ट भी चला सकते हैं वह आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा तो इससे दोस्तों किसी को डिमोटिव करना नहीं था कि आपके पास अगर है तो आच्छा ही है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो सही है मैं वह पता दिया कि जिन लोग जिन भाई के पास यह 5k का जो अंपलिभायर है तो आपको टेंसल लेने भला कोई चीज है नहीं आप चला रहें तो चला रहें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मेरा मानक तो आप उसमें टौफी चलाए और बेस ना चलाए तो आपके लिए बैतर रहेगा तो आज के लिए दोस्तों इतना नमस्कार धानेवाद